हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग KC Sinha class 12 exercise 19.8 का क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो गिवन दिया हुआ है three number integration of sine x बटे वन प्लस कोस एक्स का होल स्क्वायर डी एक्स, और फोर नंबर में गिवन है integration of one plus cos x बटे cube root x plus sine x d x, ये दिया हुआ है। चलिए इनको हम सॉल्व करते हैं सॉल्यूशन। तो यहाँ पे देखिए हम पुट क्या करते हैं, पुट ये देखिए ये वन प्लस कोस एक्स को अगर हम टी पुट कर देते हैं तो देखिए वन का तो जीरो और कोस का तो माइनस साइन होता है, तो माइनस से जो है वह हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो चलिए ये टी इक्वल टू जो है वह वन प्लस कोस एक्स को हम पुट करते हैं। तो ये देखिए, अगर देखिए आप कहिएगा सर ये तो हम साइन एक्स को भी पुट करेंगे तो ये जो है वह कोस के जगह यानी कि साइन एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये कोस एक्स हो जाएगा। तो आप वैसे भी बना सकते हैं, लेकिन वैसे बनाइएगा तो जो है वह वह लंबा प्रोसेस होगा। इसीलिए जो है वह आप यानी कि ये वन प्लस कोस एक्स का अगर आप टी पुट करते हैं तो ये जो है वह बहुत ही जल्द आपका बन जाएगा। तो अब देखिए इनका डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, तो ये d t by d x equal to one का तो जीरो और माइनस कोस का होता है माइनस साइन एक्स, तो माइनस साइन एक्स। तो therefore d x equal to क्या हो जाएगा, माइनस डी टी बाई ये साइन एक्स। अब हम क्वेश्चन से चलते हैं। Now question में है हमारा साइन एक्स बटे ये हमारा हो जाएगा कितना, टी स्क्वायर गुने ये minus d t by sine x, minus d t by sine x, sine से साइन कैंसिल हो जाएगा, माइनस को बाहर कर दीजिए, ये one by t square d t हो जाएगा। तो वन बाई टी का क्या होता है, minus minus one by t हो जाएगा, और ये प्लस सी, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये वन बाई ये वन प्लस ये कोस एक्स और प्लस सी, ये जो है वह इसका हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। अब देखिए फोर नंबर क्वेश्चन, तो फोर नंबर में देखिए सॉल्यूशन, तो पहले हम पुट कर देंगे, पुट इक्वल टू जो है वह एक्स प्लस हम साइन एक्स को हम पुट करते हैं। अब इनका डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, तो ये डी टी बटे d x equal to x का डिफ्रेंशिएशन वन और ये साइन का कितना होता है, तो ये कोस एक्स होता है, तो ये cos x, therefore d x equal to निकाल लेंगे, तो ये डी टी बाई जो है वह वन प्लस कोस एक्स हो जाएगा। अब हम क्वेश्चन से चलेंगे। Now question में है हमारा one plus cos x by ये जो है वह रूट अंडर यानी कि क्यूब रूट एक्स के स्थान पे जो है वह क्यूब रूट जो है वह कितना हो जाएगा, टी हो जाएगा, गुने ये डी एक्स के स्थान पे जो हुआ डी टी बटे वन प्लस कोस एक्स। तो देखिए one plus cos x one plus cos x cancel हो जाएगा, ये बचेगा वन बाई टी power one by three d t. तो अब देखिए इनको ऊपर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा t power minus one by थ्री डी टी। अब इनका जो है वह हम integration कर देंगे। तो इनका integration करेंगे तो आपको देखिए हम मालूम होगा, यानी कि आपको मालूम है कि x पावर n का integration क्या होता है, तो ये होता है x के power n plus one by n plus one, ये होता है। तो यही फॉर्मूला यहाँ पर हम यूज करेंगे। तो ये देखिए ये t power minus one by three plus one by ये minus one by three plus one plus c. तो अब इनको जो है वह हम सिंप्लीफाई करेंगे और हमारा आंसर जो है वह रेडी हो जाएगा। तो देखिएगा इनको हम कैसे जो है वह हम सिंप्लीफाई करते हैं। तो देखिए यहाँ पे, तो ये देखिए ये टी पावर यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो माइनस वन और प्लस थ्री बाई ये थ्री बाई ये माइनस वन और प्लस थ्री बाई थ्री और प्लस सी। तो ये देखिए ये टी पावर देखिए ये जो है वह टू बाई थ्री बाई ये टू बाई थ्री और प्लस सी, तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू टी power two by three plus c. अब हम टी का वैल्यू रख देंगे। तो टी का वैल्यू हम क्या पुट किए थे, तो x plus sine x put किए थे। तो यहाँ पर हम वैल्यू रख देंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा थ्री बाई टू, ये हमारा होगा कितना x प्लस साइन एक्स के पावर जो है वह two by three plus c. ये जो है वह इसका हमारा क्या होगा तो फाइनल आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये जो है वह थ्री और फोर नंबर क्वेश्चन जो है वह बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं इनके फाइव नंबर क्वेश्चन के साथ। जय हिंद।